हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MAHESH ACADEMY YouTube channel पर। I hope आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो जैसे कि आपकी केवीएस की मैथ की क्लासेस चल रही है, तो जो बाकी के हमने कुछ क्वेश्चंस कराए थे आपके लिए और टॉपिक पे कल हमने बात की थी संख्या पद्धति के बारे में, तो आज हम बात करेंगे इकाई के अंक ज्ञात करने की। इससे भी रिलेटेड आपके क्वेश्चंस आते हैं। तो यहाँ पर हमने कुछ रूल्स लिख रखे हैं, उस रूल्स के बारे में हम आज चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर जैसे कि हमने लिख रखा है कि रूल नंबर वन, तो यहाँ अगर हम रूल नंबर वन की बात करते हैं तो उसमें हमने लिखा है कि यदि किसी संख्या में अंतिम का अंक जो होता है, अंतिम का जो अंक होता है उसे ही हम कहते हैं इकाई का अंक। हमने आपको पहले ही बताया है कि जो ये फॉर एग्जांपल आपकी थ्री डिजिट्स की कोई भी संख्या है आपकी, जैसे लिखा हुआ है तीन सौ छप्पन, तो इसमें से अगर हमसे इकाई का अंक पूछा जाए तो इकाई का अंक जो होता है आपका वो लास्ट वाला होता है। तो लास्ट में आपका यहाँ पर छः है तो ये आपका बन जाएगा इकाई का अंक, और यहाँ पाँच जो है आपका वो दहाई का है और तीन जो है वो सैकड़े का है। ये सब तो हमने ऑलरेडी आपको बता दिया है। तो यहाँ पर आ, जैसे कि यहाँ बात करेंगे हम, यहाँ लिखा हुआ है कि यदि किसी संख्या में अंतिम का जो अंक दिया हुआ है आपको जीरो या एक या पाँच या छः, तो उसका जो इकाई का अंक होता है वह वही संख्या हो जाती है। उसको अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे, फॉर एग्जांपल आपके पास जीरो है, तो अगर हम जीरो का मल्टीप्लाई करेंगे जीरो में से, तो जो संख्या आएगी, चाहे जितनी भी बड़ी संख्या दी गई हो, उसका जो आपका इकाई का अंक आएगा जो मल्टीप्लाई होने के बाद, वह आपका जीरो ही रहेगा। उसी तरह अगर आप एक में, फॉर एग्जांपल आपके पास इक्कीस है, इक्कीस को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं इकतीस से, तो जो आपका लास्ट डिजिट जो आएगा, आपका जो आखिरी अंक आएगा वो आपका एक ही आएगा। तो अगर लास्ट डिजिट आपका सेम है, जीरो और एक और पाँच और छः में से कोई एक है, इन चारों में से कोई भी एक अंक है, तो उसका जो आपका इकाई का अंक आएगा वो आपका वही अंक, वही संख्या ही आएगी। तो यहाँ पर हमने देखिए एग्जाम्पल में लिखा हुआ है कि अगर हम छः गुणे छः करेंगे तो आपका छत्तीस आएगा। तो अगर छः गुणे छः करेंगे तो आपका छत्तीस आएगा। तो यहाँ आपने देखा कि जो छत्तीस में आपका जो लास्ट डिजिट जो आ रहा है आपका, मतलब कि जो अंतिम अंक आ रहा है आपका, वह आपका छः आ रहा है। तो अगर हम सेम लास्ट डिजिट वाले किसी भी संख्या को मल्टीप्लाई करेंगे तो जो आपका नई जो संख्या प्राप्त होगी उसका जो आखिरी का अंक होगा वो आपका सेम वही अंक होगा जो कि आप, आपने जो जिन संख्याओं का गुणन किया था वही संख्या आपकी बन जाएगी। तो इसमें आपका बन जाएगा छत्तीस में आपका छः इकाई का अंक हो जाएगा। उसी प्रकार अगर जीरो या एक या पाँच वाली इकाई अंक की कोई भी संख्या लेंगे हम, तो उसका भी जो आपका इकाई का अंक होगा गुणन के बाद वो आपका हो जाएगा जीरो, एक और पाँच क्रमशः करके। तो यहाँ पर अगर हमसे पूछा जाए कि जीरो या एक और या पाँच या छः में से कोई भी संख्या है, अगर उसकी घात चाहे कितनी भी घात हो जाए, उसकी घात चाहे जितनी बड़ी घात उस पर लगी हो, उसका जो आंसर होगा, मतलब जो इकाई का अंक आएगा गुणनफल के बाद, वह आपका क्रमशः जीरो, एक, पाँच और छः ही होगा। तो यहाँ पर जैसे कि हमने बड़ी संख्या ली, अभी हमने छः गुणे छः करके बताया, तो हमने एक मान लिया बड़ी संख्या ली, बड़ी संख्या यहाँ हमने लिख लिया छियालीस गुणे छियालीस। तो छियालीस का मल्टीप्लाई, देखिए यहाँ हमको पूरा मल्टीप्लाई नहीं करना होता है, क्योंकि यहाँ पर हमको केवल इकाई का अंक ज्ञात करना है। तो इकाई का अंक ज्ञात करना है तो हम डायरेक्ट यहाँ से लास्ट डिजिट का जो है मल्टीप्लाई कर देंगे। तो छः गुणे छः करेंगे तो आपका छत्तीस हो जाएगा। तो छत्तीस में से जो आपका छः आएगा वो आपका इकाई का अंक हो जाएगा। अगर आप मल्टीप्लाई करते करेंगे तो यहाँ पर आपका इक्कीस सौ सोलह आ जाएगा। तो इक्कीस सौ सोलह हमको तब निकालना है जब वहाँ हमसे क्वेश्चन में बोला हो कि छियालीस गुणे छियालीस का मान बताइए, तब हमको यह मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। बट अगर यहाँ हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि इकाई का अंक बताइए, तो इकाई का अंक ज्ञात करने के लिए आप अंतिम अंक को जो है उठा के मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो यहाँ से हम डायरेक्ट छः गुणे छः कर देंगे तो आपका जो छत्तीस आएगा उसमें से जो लास्ट डिजिट है आपका वो छः, वही आपका इकाई का अंक हो जाएगा। अगर एक का स्क्वायर करते हैं तो आपका एक होता है, तो मतलब कि एक की घात चाहे जितनी भी हो आपका जो इकाई का अंक आएगा वो आपका एक ही आएगा। उसी प्रकार जैसे आपके पास दी हुई है संख्या पाँच का क्यूब हमको निकालना है, तो अगर हम पाँच का क्यूब निकालेंगे तो आपको पता है कि पाँच का क्यूब जो होता है आपका एक सौ पच्चीस होता है। पाँच का क्यूब मतलब पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, पाँच का एक बार मल्टीप्लाई करेंगे पाँच में तो आपका पच्चीस आ जाएगा। देन उसके बाद हम पच्चीस में फिर से पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका एक सौ पच्चीस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपने देखा कि जो एक सौ पच्चीस जो आपका निकल के आया है उसमें अगर हम बात करें इकाई के अंक की, इकाई का अंक हमने बताया जो आपका अंतिम अंक होगा, तो अंतिम अंक यहाँ पर जो है आपका वो पाँच है। तो यहाँ पर भी आपके पाँच की घात हमने तीन लिख दी, चार लिख दी, चाहे जितनी लिख दे हम, उसमें जो आपका इकाई का अंक आएगा वो आपका पाँच ही आएगा। तो अगर पाँच की घात चार करेंगे तो आपका छः सौ पच्चीस हो जाएगा। छः सौ पच्चीस में भी देखेंगे आप इकाई का अंक आपका पाँच आएगा। अगर हम बात करते हैं छः की घात तीन की, तो छः की घात तीन का मान आपका होता है दो सौ सोलह। छः की घात दो करेंगे तो आपका छत्तीस बन जाएगा। छत्तीस में से आपका इकाई का अंक जो होगा वह आपका छः होगा। और अगर हम छत्तीस गुणे छः मतलब छः का क्यूब निकालेंगे तब भी आपका जो इकाई का अंक होगा वो आपका दो सौ सोलह में से छः आ जाएगा। यहाँ पर जैसे आपको दिया हुआ है कि छः की घात पाँच, तो यहाँ हम देखिए छः की घात पाँच कैसे निकालते हैं। तो यहाँ हमने लिखा छः गुणे छः गुणे छः गुणे छः गुणे छः, पाँच बार हमने मल्टीप्लाई कर दिया छः का।
तो यहाँ छः गुणे छः करेंगे तो छत्तीस आ जाएगा। फिर उसके बाद छत्तीस गुणे छः करने की हमको ज़रूरत नहीं है, यहाँ से हम छत्तीस का छः उठाएंगे और छः से नेक्स्ट वाले छः को मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ से छः गुणे छः फिर करेंगे तो फिर छत्तीस आ जाएगा। फिर छत्तीस का छः उठाएंगे और चौथे नंबर वाले छः पे मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर आपका आ जाएगा छत्तीस। फिर छत्तीस में जो आपका छः आएगा उससे मल्टीप्लाई करेंगे हम पाँचवें वाले छः का, तो छः गुणे छः करेंगे फिर आपका छत्तीस आ जाएगा। तो यहाँ से इकाई का अंक जो आपका निकल के आएगा वो आपका छत्तीस वाला छः का ही रहेगा। तो यहाँ पर भी आपका इकाई का अंक छः होगा, चाहे छः का जितनी बार छः में मल्टीप्लाई कर देंगे आपका इकाई का अंक छः ही होगा। इसी प्रकार जैसे कि आपकी संख्या दी हुई है दस हज़ार पाँच की घात दो सौ अड़तीस, तो यहाँ पर हमको कुछ भी सॉल्व नहीं करना है। यहाँ हमने देखा कि हमने बात की है जीरो, एक और पाँच और छः वाले डिजिट के नंबरों की, तो उसमें चाहे जो भी हो, चाहे जितनी घात लगी हो, उसका जो आंसर होता है, इकाई का अंक होता है, क्रमशः वही संख्या होती है। तो यहाँ पर यहाँ पर हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है दस हज़ार पाँच की घात दो सौ अड़तीस का इकाई का अंक बताइए। तो यहाँ पर इकाई का अंक इस संख्या का हो जाएगा आपका पाँच। उसी प्रकार अगर हम बात करें नेक्स्ट एग्जाम्पल की, तो नेक्स्ट एग्जाम्पल हमने लिया है कि एक सौ एक की घात अट्ठावन का इकाई का अंक बताइए। तो यहाँ पर भी एक सौ एक, यहाँ पर लास्ट डिजिट जो है आपका वो एक है, तो यहाँ पर एक की घात अगर हम अट्ठावन करेंगे तो आपका जो है इकाई का अंक जो होगा वह आपका एक हो जाएगा। उसी प्रकार नेक्स्ट एग्जाम्पल हमने लिया है कि दो हज़ार सोलह की घात तीन सौ बयासी का इकाई का अंक बताइए। तो यहाँ पर हम इकाई का अंक बताएंगे तो छः की घात हमको यहाँ करना है, लास्ट डिजिट लेंगे उसमें हम स्क्वायर करेंगे या जो भी दिया हुआ है वही घात लगाएंगे। तो यहाँ पर छः का चाहे जितनी बार मल्टीप्लाई करेंगे, अभी हमने एग्जाम्पल में बताया कि छः को चाहे जितनी बार छः में मल्टीप्लाई करो आपका आंसर जो आएगा वो इकाई का अंक जो आएगा वो आपका छः ही रहेगा। तो यहाँ पर भी आपका आंसर छः हो जाएगा। फिर नेक्स्ट दिया हुआ है कि पाँच हज़ार की घात सौ का इकाई का अंक बताइए। तो यहाँ पर भी आपका जीरो की घात चाहे जितनी भी लगी हो आपका जो इकाई का अंक आएगा वो आपका जीरो ही आएगा। तो यहाँ से इस अंक, इसका आंसर आपका आ जाएगा जीरो। देन बात करेंगे जैसे कि आपको एडिशन में दिए होते हैं, मतलब कुछ क्वेश्चंस ऐसे आ जाते हैं कि उनको हमको जोड़ना होता है और जोड़ने में हमको काफ़ी इतनी संख्याएं दी होती हैं जिन जिनको करना हमको थोड़ा सा लेंदी हो जाता है। तो उसके लिए हम इकाई का अंक बताने के नई ट्रिक बताते हैं। तो जैसे कि आपके पास ये संख्या लिखी हुई है छः सौ छियासी प्लस डेढ़ सौ प्लस तीन सौ बावन प्लस ढाई सौ, तो इसमें हमको अगर इकाई का अंक बताना है, अगर हम डायरेक्टली इस संख्या को जोड़ने लगेंगे तो आई थिंक आपको दस बीस सेकंड तो लग ही जाएंगे। बट अगर आप इसको इजी वे में आपको इकाई का अंक निकालना है तो हम इसको दो से तीन सेकंड में भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि छः प्लस जीरो करेंगे तो छः हो जाएगा। उसके बाद यहाँ छः छः दो करेंगे तो आपका आठ हो जाएगा, आठ प्लस जीरो करेंगे तो आपका आठ ही रहेगा। तो यहाँ से आप ऐसे बना के ये कर सकते हैं, या फिर ऐसे करके छः प्लस जीरो तो यहाँ पर छः हो जाएगा। अगर हमको इकाई का अंक निकालना है तो हम केवल इकाई के अंक को, सारी जितनी भी संख्या, चाहे जितनी बड़ी संख्या दी हुई हो, हमको उसमें से केवल इकाई का अंक लेके चलना है। तो यहाँ पर आपका छः प्लस जीरो आपका छः हो जाएगा, इधर दो प्लस जीरो आपका दो हो जाएगा, और छः और दो को जोड़ देंगे तो आपका आठ बन जाएगा। तो यहाँ से आपका इकाई का अंक जो है आपका वह आठ हो आ जाएगा। अगर हम इस संख्या को जोड़ते हैं तब भी आपका जो इकाई का अंक बन के आएगा, जो भी संख्या निकलेगी वो आपकी इकाई का अंक उसका आठ ही होगा। देन बात करेंगे अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट दिया हुआ है कि नौ सौ छियासी प्लस तीन सौ बयासी प्लस चार सौ बावन प्लस पाँच सौ में इकाई का अंक बताइए। तो यहाँ पर हम करेंगे तो छः दो आपका हो जाएगा आठ, छः प्लस दो करेंगे तो आठ हो जाएगा, और दो प्लस जीरो करेंगे दो हो जाएगा, आठ और दो मिला के आपका दस हो जाएगा। तो दस में हम अगर हम बात करें इकाई के अंक की तो इकाई का अंक आपका जीरो आ जाएगा। देन बात करेंगे रूल नंबर टू की। आइए अब बात करते हैं रूल नंबर टू की। अभी तक हमने जो बात की वो आपके केवल जीरो, एक और पाँच और छः की थी। अब बात करेंगे रूल नंबर टू की। रूल नंबर टू में हमने दो अंक लिए हैं, चार और नौ। अगर कोई भी संख्या का जो अंतिम अंक है वह चार या नौ है तो इनका इकाई का अंक कुछ इस प्रकार से निकालते हैं। जैसे कि पहला हमने दिया हुआ है, पहला दिया हुआ है कि यदि घात सम है, अगर घात जो आपकी है वह सम दी हुई है, जैसे कि दो डिजिट हमने बताए हैं कि कोई भी संख्या है उसका लास्ट डिजिट जो है आपका वो चार या नौ हो, तो अगर घात जो उसकी सम दी हुई है तो उसमें इकाई का अंक छः तथा एक होगा। और अगर छः इसका बोला है, छः मतलब बोला है चार का, और नौ बोला है आपका एक का, और अगर विषम घात होती है तो चार का जो इकाई का अंक आएगा वह आपका आएगा चार, और जो आपका नौ का होएगा वो आपका आएगा नौ। तो यहाँ आप चलिए एग्जाम्पल लेके समझाते हैं तो आई थिंक बेटर समझ में आएगा। तो यहाँ पर जैसे हमने एग्जाम्पल लिया है कि चार की घात छियासी में इकाई का अंक क्या होगा, तो यहाँ पर हमने देखा कि जो छियासी है आपका यह एक सम संख्या है। सम संख्या के बारे में हमने आपको एक क्लास में बताया कि सम संख्या जो होती है आपकी वह आपकी दो से पूर्णतः विभाजित हो जाती है। तो यहाँ छियासी जैसे है आपका, तो इसको अगर हम दो से भाग करेंगे, छियासी को अगर हम दो से भाग करेंगे तो ये आपका पूरा पूरा कट जाएगा तैंतालीस बार में। तो ये आपका दो से पूर्णतः विभाजित है, इसलिए यह आपकी सम संख्या है। तो यहाँ पर छियासी हमने देखा कि सम संख्या है। तो यहाँ पर हम कंडीशन देखेंगे कि हमने बोला है कि अगर घात जो है सम है, तो चलिए ये घात सम हो गई आपकी, तो हमको देखना है कि यहाँ चार का मतलब जो बेस है आपका, जो लास्ट डिजिट है उस संख्या की, वो आपकी चार दी हुई। तो चार वाले केस पे हमने बताया है कि छः, उसका जो इकाई का अंक आएगा वो छः हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका आंसर जो है आपका इकाई का अंक यहाँ से आपका छः आ जाएगा। देन बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट दिया हुआ है कि नौ की घात तैंतीस में इकाई का अंक बताइए। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे कि घात आपकी कैसी है। सबसे पहले तो ये देखेंगे कि जो संख्या दी हुई है उसका अंतिम अंक क्या है। तो यहाँ पर अंतिम अंक हमने देखा नौ है। तो हमने जो पहला रूल पढ़ा था उसमें आपको जीरो, एक और पाँच और छः की बात की गई, तो वो वाले रूल से ये फॉलो नहीं करेगा। तो नेक्स्ट रूल पे आएंगे और नेक्स्ट रूल हमने अभी बताया कि चार और नौ के बारे में। तो यहाँ पर आपने देखा कि नौ से ये रूल आपका मैच कर रहा है। तो यहाँ पर हमने नौ उठाया। अब इसके बाद हम देखेंगे यहाँ से कि जो घात दी हुई है ये सम है कि विषम। तो यहाँ पर देखा हमने कि तैंतीस जो है आपकी वो विषम है। विषम इसलिए है क्योंकि ये दो से पूर्णतः विभाजित नहीं होंगी। तो यहाँ पर ये आपका बन जाएगा इकाई का अंक जो है आपका वो ये विषम घात में आपका इकाई का अंक अगर बेस नौ है तो ये आपका नौ होता है। तो यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा नौ। उसी प्रकार अगर हम एक हज़ार निन्यानवे की घात छः सौ चौरासी की बात करेंगे तो वहाँ पर भी आप देखेंगे कि ये संख्या जो है घात जो है आपकी वो सम है, तो इसलिए यहाँ पर इसका जो इकाई का अंक आ जाएगा वो आपका एक आ जाएगा। उसी प्रकार तीन सौ उनसठ का करेंगे कि घात तीन सौ बावन में, तो ये भी आपका एक आ जाएगा। सेम क्वेश्चन है ऊपर वाला और नीचे वाला दोनों। और अगर हम बात करेंगे पाँच सौ उनसठ की घात एक सौ तिरपन में, तो ये विषम दिया हुआ है इसलिए यहाँ पर इकाई का अंक नौ आ जाएगा। देन बात करेंगे अगर शेष संख्याएं जो आपकी बची हुई चार संख्याएं हैं, यहाँ पर हमने जो पहले बात की आपकी छह संख्याओं की बात हो चुकी है ऑलरेडी, तो यहाँ पर जो बची आपकी संख्याएं हैं दो, तीन और सात और आठ, तो इनके लिए हमने कुछ नियम बना रखे हैं। तो इस नियम पे जैसे कि आपकी कोई संख्या दी हुई है तो उसमें अगर घात लगी है तो उस सं, जो संख्या दी हुई है उसमें जो घात लगी हुई है उस घात संख्या में से हमको पहले चार से भाग देना होगा। चार से भाग देंगे हम तो जो शेषफल निकल के आएगा तो वो शेषफल पहले निकाल लेंगे। फिर उसके बाद जो हमको आधार की संख्या दी हुई है उसके इकाई के अंक पर हमको शेषफल का जो निकला है शेषफल उसकी घात लगा देंगे हम, तो वही उत्तर ज्ञात करते हैं। आइए एग्जाम्पल लेके समझाते हैं। जैसे कि यहाँ पर शेषफल, और अगर हाँ ये बात आप याद रखिएगा कि अगर शेषफल आपका जीरो आता है, शेषफल जीरो रहने पर आधार संख्या की इकाई के अंक पर घात चार लगाते हैं और गणना करके उत्तर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर अगर आपका शेषफल आपका जीरो आता है, जीरो कैसे आता है कि जैसे कि हमने कोई भी संख्या ली, जैसे फॉर एग्जांपल चार से चार को भाग करेंगे तो आपका जीरो आ जाएगा, शेषफल नहीं आएगा, कुछ भी जीरो हो जाएगा। तो वहाँ पर हमको घात जो लगानी है वो चार ही लगानी है। तो यहाँ पर जैसे कि एक एग्जाम्पल लिया है हमने, कि 523 की घात दो सौ बावन, इसमें हमको इकाई का अंक ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि दो सौ बावन जो है घात है आपकी। पहले हमने देखा कि जो लास्ट डिजिट है वो तीन है, तो मतलब पहले वाले रूल में भी फॉलो नहीं कर रहा है, दूसरे रूल में भी फॉलो नहीं कर रहा है, इसलिए हमने तीसरा रूल अपनाया जो कि बची संख्याओं के लिए हमने बताया। तो वहाँ पर हमने दो सौ बावन को भाग किया चार से, तो जब भाग करेंगे दो सौ बावन को हम चार से तो भागफल आपका तिरसठ आ जाएगा और शेषफल आपका ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि ये जो दो सौ बावन जो संख्या है आपकी ये चार से आपकी पूरी पूरी कट जाएगी। तो यहाँ पर शेषफल आपका ज़ीरो आ गया। अब जो दी गई संख्या है उसके इकाई के अंक पे घात के रूप में शेषफल संख्या, शेषफल वाली संख्या हम लिखकर हल करेंगे। तो यहाँ पर शेषफल आपका जीरो निकला है, तो हमने अभी एक नोट में बताया था आपको कि अगर शेषफल जीरो आता है तो उसमें हम घात चार मान लेते हैं। चार इसलिए मानते हैं क्योंकि जो आपने संख्या से जो आप भाग कर रहे हैं वो आपकी चार है, इसलिए हम शेषफल जो है वो चार मान लेते हैं। तो यहाँ पर हम मूल संख्या, यहाँ पर हमने जो बेस लिया था आपका, जो लास्ट डिजिट है आपका तीन है यहाँ पर जैसे, तो वहाँ पर तीन की घात चार कर देंगे। तो यहाँ पर तीन की घात चार करेंगे तो तीन त्रिका नौ, नौ त्रिक सत्ताईस और सत्ताईस गुणे तीन करेंगे तो आपका इक्यासी आ जाएगा। इतना सब लेंदी अगर आप पहाड़ा नहीं पढ़ पा रहे हैं इतनी जल्दी तो तीन गुणे तीन करेंगे तो नौ हो जाएगा, फिर नौ गुणे तीन करेंगे तो सत्ताईस हो जाएगा, तो सत्ताईस में से सात उठाइए और सत्रह की इक्कीस हो जाएगा। तो यहाँ से इक्कीस का जो इकाई का अंक होगा वो आपका एक हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका हो जाएगा एक। देन बात करेंगे, कुछ क्वेश्चन हमने लिए हैं उनकी बात करेंगे। तो यहाँ पर जैसे कि आपका क्वेश्चन लिया हुआ है कि सात सौ छप्पन गुणे नौ सौ अड़तीस गुणे आठ सौ बहत्तर, तो अगर ये क्वेश्चन आपका आता है तो इसमें क्वेश्चन में अगर आपसे पूछा है कि इकाई का अंक बताइए, तो इकाई का अंक बना बताने के लिए आप डायरेक्ट इसको सॉल्व कर सकते हैं। लास्ट वाला जो अंतिम अंक दिया हुआ है, जो जो भी संख्याएं दी हुई हैं तो उसी को मल्टीप्लाई करते हुए हम इकाई का अंक बता सकते हैं। तो यहाँ पर सात सौ छप्पन में आपने देखा कि जो छः है आपका वह आपका अंतिम अंक है पहली संख्या का, तो हमने यहाँ से छः का मल्टीप्लाई किया आठ से, आठ जो है वो दूसरी संख्या का आपका अंतिम अंक है, तो यहाँ छः गुणे आठ करेंगे तो आपका अड़तालीस हो जाएगा। फिर अड़तालीस का आठ उठाइए और नेक्स्ट संख्या के लास्ट डिजिट से मल्टीप्लाई कीजिए, तो यहाँ आठ गुणे दो करेंगे तो सोलह आ जाएगा। तो सोलह आ जाएगा, तो सोलह में से जो आपका इकाई का अंक आएगा वो आपका छः हो जाएगा। तो यहाँ से इस क्वेश्चन का आंसर आपका इकाई का अंक जो निकल के आएगा वो आपका छः हो जाएगा। अगर आपको ऐसे नहीं समझ में आ रहा आ रहा है तो डायरेक्ट आप इसको साफ साफ लिख लीजिए, छः गुणे आठ गुणे दो, छः का आठ से मल्टीप्लाई कीजिए अड़तालीस हो जाएगा, अड़तालीस अड़तालीस गुणे दो कीजिए छियानबे हो जाएगा, छियानबे में से छः आपका इकाई का अंक हो जाएगा। देन बात करेंगे अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमने लिया है कि पंद्रह सौ नौ की घात चालीस गुणे पंद्रह सौ चौबीस की घात इक्यासी में इकाई का अंक बताइए। तो इस पे क्वेश्चन में हमने देखा कि नौ नौ की घात नौ वाले रूल में हमने सेकंड रूल पे चले जाएंगे हम, जहाँ पर हमने चार और नौ की बात की थी। तो यहाँ पर नौ की बात की थी तो उसमें हमको घात देखनी होती है। तो यहाँ पर हमने देखा कि चालीस जो है वो आपकी सम घात दी है। सम के लिए हमने बताया था कि नौ अगर लिखा हुआ है आपका लास्ट डिजिट और घात आपकी सम है तो उसमें आपका एक आता है इकाई का अंक। अगर आपको ऐसे नहीं याद आता है कि एक किस में आता है, नौ किस में आता है, तो उसके लिए आप जैसे नौ का बोला है तो नौ की घात अगर हम विषम संख्या लेंगे, विषम संख्या that mean एक, तो एक अगर लेंगे तो एक की बात करेंगे तो नौ की घात एक करेंगे तो एक ही तो आए, नौ ही तो आएगा आपका इकाई का। तो ऐसे याद रख लीजिए। और बाकी अगर सम संख्या की बात करते हैं तो नौ की घात अगर दो करेंगे, नौ का स्क्वायर मतलब इक्यासी, इक्यासी की बात करेंगे तो आपका जो डिजिट आएगा लास्ट डिजिट वो आपका एक आ जाएगा। तो इसी प्रकार आप चाहे जितनी भी बड़ी संख्या हो आपको ये हमेशा याद रहेगा। तो यहाँ आपका इकाई का अंक आ गया एक। फिर अगर बात करेंगे हम पंद्रह सौ चौबीस की घात इक्यासी की, तो यहाँ चार है, चार की घात यहाँ पर आपकी विषम दी हुई है, तो विषम में चार की घात में आपका चार आ जाएगा। चार की घात विषम मतलब एक, मान लीजिए कि एक, एक का अगर चार की घात एक करेंगे तो आपका चार आएगा, तो यहाँ पर इकाई का अंक आपका चार हो जाएगा। तो यहाँ से एक गुणे चार करेंगे तो चार जो है वो इकाई का अंक आ जाएगा। I hope आपको ये क्लास समझ में आई होगी। बाकी जितने भी क्वेश्चंस होते हैं इस टाइप के वो सारे क्वेश्चंस हम करा देंगे। बाकी ये बहुत ही इजी टॉपिक है, बस आपको चाहे जितना भी बड़ा क्वेश्चन दिया हो बस आप लास्ट डिजिट को पकड़े रहिए और मल्टीप्लाई करते रहिए। बाकी ये जो लास्ट जो दो, तीन और सात और आठ वाले हैं ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, इनके लिए ये जो रूल मैंने बताया है ये रूल आप या, याद रखिएगा तो आप लोग को काफ़ी हेल्पफुल होगा। Okay, thank you.